तो दोस्तों ये video coast guard assistant commandant के बारे में है। इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है लेकिन इंपॉर्टेंट है। आ, कैसे इसका सिलेक्शन प्रोसीजर है और क्या मिनिमम क्वालिफिकेशन होना चाहिए, सभी बातों पर डिस्कस करेंगे। कैसे एग्जाम पैटर्न है उस सब पे मैं आपको बात करता हूँ। तो इसमें क्या है कि Coast Guard Assistant Commandant का फॉर्म पंद्रह दो दो हज़ार चौबीस यानी कि पंद्रह फरवरी से भरा जाएगा। फॉर्म की लास्ट डेट अट्ठाईस फरवरी है। स्टेज फर्स्ट और स्टेज सेकंड एग्जाम होंगे, उसके बाद डीवी होगा, फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा आपका, डीवी मेडिकल और उसके बाद फाइनल सिलेक्शन। तो स्टेज वन अप्रैल में होगा और स्टेज सेकंड मई 2024 में होगा। फीस की बात की जाए जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की तीन सौ रुपया, एस सी एस टी की जीरो फीस रुपया है। मिनिमम एज की बात की जाए इक्कीस और मैक्सिमम कितनी है पच्चीस साल होनी चाहिए। आपकी एज जो काउंट होगी एक सात दो हज़ार चौबीस से काउंट होगी। ब्रांच नेम है, मतलब अगर जनरल ड्यूटी मेल की बात की जाए तो आपका पीसीएम मतलब मैथ्स और फिजिक्स इंटर में होना चाहिए और bachelor degree with minimum sixty percent marks होना चाहिए। टेक्निकल मैकेनिकल मेल की बीई या बीटेक, बीटेक इंजीनियरिंग होनी चाहिए आपकी और मैकेनिकल से हो, और उसमें क्या है कि सिक्सटी परसेंट होना चाहिए आपका और मैथ्स फिजिक्स जो है इंटर में होना चाहिए आपका। टेक्निकल इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक्स की आ, मेल के लिए है इंजीनियरिंग इन डिग्री इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स टेली टेलीकम्युनिकेशन से होना चाहिए आपका, और सिक्सटी जो आपका है सिक्सटी परसेंट मार्क्स होना ही चाहिए इसमें, और मैथ्स फिजिक्स इंटर में होना चाहिए आपका ये। क्लियर? तो ये बेसिक चीज़ थी। अब बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर की, कैसे क्या होगा। सिलेक्शन जो होगा वो क्या है कि फाइव स्टेज है, कैंडिडेट इन स्टेज वन से लेके पाँच स्टेज दिया गया है। क्लियर? तो अब उसके बाद हम लोग बात करेंगे स्टेज वन में क्या होगा। All candidate all safe appear computer based test होगा, आपका एक एग्जामिनेशन होगा स्टेज फर्स्ट में, जिसमें क्या होगा मैं क्वेश्चन बता देता हूँ। सौ नंबर के क्वेश्चन होंगे, दो घंटे का समय दिया जाएगा। रीजनिंग होगी, इंग्लिश होगी, रीजनिंग होगी, जनरल साइंस होगा और जी के जनरल नॉलेज होगा। तो दो घंटे का समय और सौ क्वेश्चन होंगे। क्लियर? जो स्टेज सेकंड पास करेगा वो से स्टेज मतलब क्या होगा, सेकंड स्टेज सेकंड में जाएगा। नॉर्मलाइजेशन मार्क्स अवेलेबल, अगर एक से अधिक शिफ्ट में होता है तो नॉर्मलाइजेशन मार्क्स दिया जाएगा। क्लियर? अच्छा, उसके बाद स्टेज सेकंड में आपको क्या जो, जो होगा, जो पास हो जाएंगे वो स्टेज सेकंड देंगे। ठीक है, तो वो पास हो गए। अब उसके बाद जो होगा, जो ऑब्जेक्टिव टाइप ड्यूरिंग द मतलब जो आपका एग्जाम होगा कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में, उसमें the CBT will be English only and will be objective type. During the candidate are expected to speak discuss in English, मतलब जो आपका डिस्कशन होगा वो इंग्लिश में होना चाहिए। क्लियर? अच्छा, they are free to speak Hindi if they are wish to, है ना, सेकेंड स्टेज में। ठीक, examination is only for qualifying है। क्लियर है? अच्छा, उसके बाद क्या होगा कि कैंडिडेट वेरिफिकेशन होगा। स्टेज फर्स्ट और सेकंड के बाद क्या होगा, वेरिफिकेशन होगा, थंब इंप्रेशन होगा, आपका फोटो देखा जाएगा। क्लियर? अच्छा, जो आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स होंगे वो देखेंगे डीवी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपके।
है ना। फिर अलॉटमेंट सेंटर होगा कि कहाँ कहाँ भेजा जाएगा, आप अपनी तरीके से नहीं कर सकते हो, है ना। अच्छा, सेकंड थर्ड हो गया। अब उसके बाद क्या हो जाएगा आपका, फिजियोलॉजी टेस्ट होगा, ग्रुप टेस्ट होगा, इंटरव्यू होगा और पर्सनालिटी टेस्ट होगा। The final selection conduct the tentatively जुलाई से जुलाई टू अक्टूबर 2024 के अंतर्गत हो जाएगा। उसके बाद क्या होगा कि फोर्थ स्टेज में मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, ठीक। अच्छा, वो जो होगा आपका एक किसी हॉस्पिटल में कराया जाएगा। उसके बाद आपका जो लास्ट स्टेज है, the candidate who are clear stage fourth the all the merit list. अब उसके बाद क्या हो जाएगी, मेरिट लिस्ट बनेगी, है ना। तो ये मेरिट लिस्ट बनने के बाद आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा, वो डिपेंड ऑन कैसे मेरिट आपकी बनती है। तो ये एक शॉर्ट नोटिफिकेशन था जो मुझे लगा बता देना चाहिए। इसमें कहीं पे भी अगर आपको कोई डाउट हो किसी भी प्रकार से तो आप मेरे से पूछ सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.